नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का मैं बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज मायावती जी ने दिखा दिया कि वो कितनी ज़्यादा एक्टिव हैं। आज मायावती जी ने बता दिया कि बहुजन समाज के खिलाफ कोई भी साजिश बर्दाश्त नहीं की जाएगी। आज उन्होंने बता दिया कि बहुजन समाज के हितों की लड़ाई वो ही लड़ रही हैं। आज उन्होंने बता दिया कि बहुजन समाज को कोई नहीं तोड़ सकता। जी हां दोस्तों, आज मायावती जी ने एससी एसटी जो आरक्षण का फैसला था सुप्रीम कोर्ट का, जो बंटवारे वाला फैसला था, उस बंटवारे को लेकर दोस्तों जो बात कही वो बेहद हैरान कर देने वाली है। मायावती जी ने कहा सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर कि बहुत बुरा हुआ, बहुत बुरा हुआ। दोस्तों मैं आपको वीडियो भी दिखाऊंगा, वीडियो भी बहन जी का आपको दिखाऊंगा, बहन जी का तेवर भी आपको मैं दिखाऊंगा। लेकिन सबसे पहले दोस्तों आपको ये बता दूं, दोस्तों क्या आपको मालूम है कि संसद और सुप्रीम कोर्ट में बड़ा कौन है? संसद भी कानून बनाती है और सुप्रीम कोर्ट का आदेश फैसला भी अपने आप में एक कानून होता है। लेकिन अगर सुप्रीम कोर्ट और संसद में कहा जाए सबसे बड़ा कौन है, तो संसद ही है दोस्तों। मान लीजिए सुप्रीम कोर्ट का कोई फैसला आया तो उस फैसले को संसद ही पलट सकती है। उस फैसले के खिलाफ जाकर संसद एक कानून भी बना सकती है। दोस्तों अगर मैं मिसाल के तौर पर आपको बताऊं तो याद करिए शाहबानो केस, राजीव गांधी जी के ज़माने में एक केस आया था, शाहबानो केस। इसी केस को पलट दिया था राजीव जी ने। संसद ने सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले को पलट दिया था। तो सुप्रीम कोर्ट के आदेश फैसले को पलटने की ताकत संसद रखती है, संसद। और दोस्तों आज मायावती जी ने साफ तौर पर कह दिया है कि सुप्रीम कोर्ट का जो आदेश आया है एससी एसटी रिजर्वेशन के बंटवारे पर, वो असंवैधानिक है, अनुचित है, गलत है। ये किसी भी कीमत पर बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। बहन जी ने सुप्रीम कोर्ट के फैसले को लेकर कहा कि तत्काल इस फैसले को पलटना चाहिए, संसद से इस फैसले को पलटना होगा। बीजेपी कांग्रेस सबको मिलकर इसमें जोर देना पड़ेगा, संविधान संशोधन करना पड़ेगा। सुप्रीम कोर्ट के फैसले को पलटा जाए और एससी एसटी रिजर्वेशन को नौवीं अनुसूची में डाला जाए। दोस्तों जब किसी कानून को हम नाइन्थ शेड्यूल में डाल देते हैं तो उसे कोई पलट नहीं सकता, उसे कोई संशोधित नहीं कर सकता।
ये हमारे संविधान में लिखा हुआ है। जब किसी मुद्दे को नाइन्थ शेड्यूल में डाल दिया जाता है तो उसके खिलाफ कोई सुप्रीम कोर्ट नहीं जा सकता, ना ही संसद उसे उसमें कुछ संशोधन कर सकती है। दोस्तों, मायावती जी ने आज इसी तरफ इशारा किया कि जो एस सी एस टी रिजर्वेशन का मामला है, संसद से इसको पलटा जाए और नाइन्थ शेड्यूल में इसे डाला जाए, क्योंकि अभी तक जिन लोगों को, जिन एस सी एस टी समूह को आरक्षण मिल रहा है, अभी वो मुकम्मल नहीं है। उन्होंने एक बात कही जो दिल को छू लेने वाली है। उन्होंने कहा कि 10% जातियां भले ही रिजर्वेशन से मजबूत हुई हैं, लेकिन 90% जातियों की हालत अभी भी खराब है। जातियों को लेकर दोस्तों मायावती जी ने क्या प्रतिक्रिया दी है, सबसे पहले मैं चाहता हूं कि आप लोग भी ये वीडियो देख लीजिए। वीडियो भी आपको दिखाना ज़रूरी है, वीडियो देखिए आप।
परसेंट लोगों की तो हालत बहुत ज्यादा खराब है, उनको तो रिजर्वेशन मिलना चाहिए। और जो 9-10% जो, अ, जाटव या इससे मिलती जुलती जातियों की स्थिति, आर्थिक स्थिति सुधर भी गई है, लेकिन समाज में तो आज भी जातिवादी लोग उनको सब पुराने नजरिए से देखते हैं, जात पात तरीके से देखते हैं। इसलिए अभी इन सबको रिजर्वेशन की बहुत ज्यादा सख्त जरूरत है।
तो सुना आपने दोस्तों, मायावती जी ने साफ तौर पर यहाँ कहा है कि अभी जिनको रिजर्वेशन मिल रहा है, रिजर्वेशन की अभी सबको बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। दोस्तों, मायावती जी ने आज जिस अंदाज में मीडिया के सामने अपनी बात रखी, उनका जो वीडियो है काफ़ी वायरल हो रहा है। उन्होंने जिस अंदाज में आप आज कहा कि बहुत बुरा हुआ, उसकी क्लिप बहुत ज़्यादा वायरल हो रही है और जो बहुजन समाज है वो बहुत ज़्यादा आज खुश है दोस्तों। वो इसलिए खुश है क्योंकि बहन जी ने अपना वो तेवर दिखाना शुरू कर दिया है। बहन जी से जो उम्मीद कर रहा था बहुजन समाज, आज बहन जी ने दोस्तों वो कर दिया जिसकी बहुजन समाज लगातार डिमांड कर रहा था। देखिए मायावती जी ने किस तरीके से सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर नाराज़गी जाहिर की है। दोस्तों, ये क्लिप भी मैं आपके सामने रखना चाहता हूं, देखिए ज़रा।
नहीं नहीं, अभी ये तो माननीय सुप्रीम कोर्ट को बताना चाहिए था ना, हम लोग तो नहीं करेंगे। सुप्रीम कोर्ट ने कोई इसका पैमाना अभी तय किया नहीं है। रा-, वो सम-, बहुत, अ, ढुलमुल ये जजमेंट है और इस तरीके से इसकी आड़ में राज्य सरकारें जो एस सी एस टी को अभी तक रिजर्वेशन मिल रहा है इसको बिल्कुल निष्प्रभावी बना देंगी, ना के बराबर इसको कर देंगी, लोगों को कोई इसका लाभ नहीं मिलेगा। नहीं, हमारे को तो उन्होंने कब बुलाया ही नहीं, जबकि हमारी पार्टी इनके लिए लड़ाई लड़ती रही है। हमारा, हमको भी बुलाते तो हमारी ओर से वकील जरूर जाता।
दोस्तों, इस प्रेस वार्ता में मायावती जी ने दो टूक शब्दों में कह दिया है कि भविष्य में आरक्षण में किसी भी तरह के बदलाव की कोशिश ना की जाए, संविधान के नौवीं अनुसूची में इसे शामिल किया जाए। अनुसूचित जातियों जनजातियों को आगाह करते हुए बहन जी ने कहा है कि आपातकालीन स्थिति को समझते हुए एससी एसटी वर्ग को एकजुट होने की जरूरत है। यदि वह बटे रहेंगे तो विरोधी इनका फायदा उठाएंगे। दोस्तों, एक बात और आपको याद दिलाऊंगा, सुप्रीम कोर्ट ने अपने ही फैसले को पलटा है, अपने ही फैसले को पलटा है। इस बात की तरफ भी बहन जी ने इशारा किया और ये भी कहा कि राज्य सरकारों को इससे राजनीति करने का मौका मिल जाएगा। राज्य सरकार इस पर राजनीति करेंगी, अपने अपने तरीके से लोगों को लोक लुभावन वादे करेंगी। इस तरफ भी बहन जी ने दोस्तों लोगों का ध्यान आकर्षित किया है। दोस्तों, कुछ रिएक्शन सामने आए हैं, मैं चाहता हूं आपके सामने कुछ रिएक्शंस भी रखूं, किस तरीके से लोग बहन जी की तारीफ कर रहे हैं। दिलीप मंडल ने क्या लिखा है, बहुजन समाज यानी एससी एसटी और ओबीसी के हितों की बात हो तो मैं आदरणीय बहन जी की बातों पर आंख बंद करके भी भरोसा कर सकता हूं। उन्होंने जो बोल दिया उसे समाज को सुनना और समझना चाहिए। वहीं दिलीप मंडल की बात को जवाब देते हुए इमरान शकील ने थोड़ा संशोधन किया है, बहुजन समाज की परिभाषा की बात की है। ये कह रहे हैं बहुजन समाज की पूर्ण परिभाषा लिखिए, इसमें शोषित वंचित अल्पसंख्यक समाज भी शामिल है। आदरणीय बहन जी, बहुजन नायक साहेब कांशीराम ने अल्पसंख्यकों को बहुजन समाज का अभिन्न अंग माना है। इमरान शकील आगे लिखते हैं कि अंततः बहन जी काम आई, कहाँ हैं वो लोग जो चुनाव के वक्त इंडिया ब्लॉक के लिए खुलकर बैटिंग कर रहे थे, आज कांग्रेस समाजवादी पार्टी कहाँ है? जिन दलित चिंतकों और यूट्यूबर्स ने आदरणीय बहन जी के विरोध में चुनाव के समय अनाप शनाप बातें की थीं, आज वो पूरे बहुजन समाज को जवाब दें, बताएं बुरे वक्त में कौन काम आया। तो दोस्तों, आज मायावती जी ने भारतीय जनता पार्टी कांग्रेस पार्टी को आईना दिखाया और कहा कि इन लोगों ने सही तरीके से सुप्रीम कोर्ट में पैरवी नहीं की। बहन जी ने दोस्तों एक और चौंकाने वाली बात कही कि सुप्रीम कोर्ट में हमें पैरवी करने ही नहीं दिया गया, हम लोग भी पैरवी करना चाहते थे, हम नहीं चाहते थे कि एससी एसटी आरक्षण में कोई बंटवारा हो, हम अदालत में लड़ाई लड़ना चाहते थे लेकिन हमें नहीं लड़ने दिया गया। इस बात की तरफ भी बहन जी ने लोगों का ध्यान आकर्षित किया। उन्होंने यही कहा एक लाइन में कि अपने फैसले पर सुप्रीम कोर्ट पुनर्विचार करे, ये बहुत बुरा हुआ, ये बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। और एससी एसटी समाज जो है, खासतौर से बहुजन समाज है, वो एकजुट रहे। अगर ये लोग बटे रहेंगे तो विरोधी इसका फ़ायदा उठाएंगे। तो दोस्तों, आज बहन जी पुराने अंदाज में नज़र आई और बहन जी के इस वीडियो को लेकर बहन जी ने जिस तरीके से अपनी बात रखी, बहुजन समाज में दोस्तों खुशी की लहर है और हर कोई बहन जी से अब कहीं ना कहीं यही उम्मीद कर रहा है कि बहन जी ऐसे ही खुलकर आएँ ताकि शोषित वंचित की जो आवाज़ है वो हमेशा के लिए बुलंद रहे। बहरहाल दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। बहन जी के तेवर को लेकर आज आप क्या कहेंगे? बहन जी ने जिस अंदाज में आरक्षण, एस सी एस टी आरक्षण के वर्गीकरण या बंटवारे का विरोध किया है दोस्तों, आपकी इस पर क्या प्रतिक्रिया है? सुप्रीम कोर्ट के फैसले के साथ हैं आप या बहन जी के फैसले के साथ? आप भी दोस्तों कमेंट करके अपनी राय दीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया।